Chapter 18 talking about tomorrow और later on future tense. Future tense की बात हो रही है, जो बात कल होने वाली है या आने वाला जो समय है उसके विषय में जब बात होती है तो हम फ्यूचर टेंस यानी कि भविष्य काल की बात करते हैं। You have already learn that in a sentence tense show the time of the happening of any action. In the previous chapter you have learn about present and past tense. ये बता रहे हैं कि टेंस क्या होता है, कि टेंस प्रॉपरली ये होता है कि समय में क्या हो रहा होता है इसके बारे में बता रहा होता है। तो हमें यहाँ पर समय के बारे में बताया गया है कि वो किस किस टेंस में होता है। समय अगर तुर-, हमारे वर्तमान काल की बात कर रहा है कि अभी जो कार्य हो रहा है वो प्रेजेंट टेंस है, जो काम हो चुका है वो पास्ट टेंस है, और जो काम होने वाला है वो हमारा फ्यूचर टेंस यानी कि भविष्य काल को बताता है। फिर future tense talking about tomorrow later on, future tense जो है वो हमारे आ, आगे आने वाले कल के विषय में बात करता है। Future tense is use to talk about an action और work that will happen tomorrow और later on in the future time. In, uh, it is used in a sentence to indicate that the action will happen in the time to come. ये बताता है कि मैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि, अ, फ्यूचर टेंस हमको को क्या, क्या बताता है कि ये आगे आने वाले समय जो फ्यूचर में काम होने वाला है। जैसे मैं आपको ये चैप्टर, इस चैप्टर 18 हम लोग पढ़ रहे हैं, चैप्टर 19 में आगे पढ़ाऊँगी, ये काम हम आगे करेंगे, तो इस विषय में बात हो रही है, तो it means ये फ्यूचर टेंस की बात हो रही है। एग्जाम्पल देखिए, he will get up early tomorrow. तो ये क्या है कि गेट, क्योंकि यहाँ पे ग-, म-, मतलब हमें ये भी देख, सॉरी will जो है हम देख रहे हैं, ठीक है, तो हमारा विल जो है वो गेट हमारा वर्ब है, वर्ब के ठीक पहले हमें यहाँ पे विल लगाना है। अपने फ्यूचर टेंस में हमको जितना भी, अ, सिंगुलर नंबर्स होगा उसमें हम ही लगाएंगे, सॉरी will लगाएंगे, ठीक है, और जितना प्लूरल नंबर होगा उसके साथ हम शैल लगाते हैं। ये हमारी पहचान होती है फ्यूचर टेंस के लिए, ठीक है। आई के साथ यहाँ पर will he लगेगा, वो कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली चेंज होगा, ठीक है, कि सेंटेंस हमसे क्या कह रहा है उसके अकॉर्डिंगली हम करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी आप ये समझिए कि स-, यहाँ पर सिंगुलर नंबर्स के लिए क्या यूज़ होता है, will use होता है, और प्लूरल नंबर्स के लिए शैल यूज़ होता है, ठीक है क्लास। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है तो आप उनसे गूगल मीट पे कंसल्ट कर सकते हैं। Okay class, thank you.